चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न जाने किसान नेता के बारे में सब कुछ। केंद्र सरकार ने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न से सम्मानित करने का फैसला किया है। PM मोदी ने खुद इसकी जानकारी दी। PM मोदी ने कहा कि हमारी सरकार का ये सौभाग्य है कि देश के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जी को भारत रत्न से सम्मानित किया जा रहा है। ये सम्मान देश के लिए उनके अतुलनीय योगदान को समर्पित है। उन्होंने किसानों के अधिकार और उनके कल्याण के लिए अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया था। चौधरी चरण सिंह का जन्म 1902 में उत्तर प्रदेश के मेरठ ज़िले के नूरपुर में एक मध्यम वर्गीय किसान परिवार में हुआ था। उन्होंने 1923 में विज्ञान से ग्रेजुएट होने के बाद 1925 में आगरा यूनिवर्सिटी से मास्टर की डिग्री ली। उन्नीस सैंतीस में पहली बार बने विधायक। देश के दिग्गज नेता रहे चौधरी चरण सिंह ने लॉ की भी पढ़ाई की। लॉ की डिग्री लेने के बाद चौधरी चरण सिंह ने गाजियाबाद से अपने पेशे की शुरुआत की। वो उन्नीस सौ उनतीस में मेरठ आ गए और बाद में कांग्रेस में शामिल हो गए। वे सबसे पहले उन्नीस सौ सैंतीस में छपरौली से उत्तर प्रदेश विधानसभा के लिए चुने गए एवं 1946, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ एवं उन्नीस सौ सड़सठ में विधानसभा में अपने निर्वाचन क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया। PM मोदी ने क्या कहा? PM मोदी ने कहा कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हों या देश के गृह मंत्री और यहाँ तक कि एक विधायक के रूप में भी उन्होंने हमेशा राष्ट्र निर्माण को गति प्रदान की है। वे आपातकाल के विरोध में भी डटकर खड़े रहे। हमारे किसान भाई बहनों के लिए उनका समर्पण भाव और इमरजेंसी के दौरान लोकतंत्र के लिए उनकी प्रतिबद्धता पूरे देश को प्रेरित करने वाली है। कई विभागों में किया काम। चौधरी चरण सिंह 1946 में पंडित गोविंद बल्लभ पंत की सरकार में संसदीय सचिव बने और राजस्व चिकित्सा और लोक स्वास्थ्य न्याय सूचना समेत कई विभागों में कार्य किया। जून उन्नीस सौ इक्यावन में उन्हें राज्य के कैबिनेट मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। उन्हें न्याय और सूचना विभागों का प्रभार दिया गया। बाद में उन्नीस सौ बावन में वे डॉक्टर संपूर्णानंद के मंत्रिमंडल में राजस्व एवं कृषि मंत्री बने। अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ में जब उन्होंने पद से इस्तीफा दिया, उस समय उन्होंने राजस्व एवं परिवहन विभाग का प्रभार संभाला हुआ था। कड़क नेता के तौर पर पहचान। चौधरी चरण सिंह सीबी गुप्ता के मंत्रालय में गृह एवं कृषि मंत्री 1960 में थे। वहीं सुचेता कृपलानी के मंत्रालय में वे कृषि एवं वन मंत्री रहे। उन्होंने 1965 में कृषि विभाग छोड़ दिया एवं 1966 में स्थानीय स्वशासन विभाग का प्रभार संभाल लिया। कांग्रेस विभाजन के बाद फरवरी 1970 में दूसरी बार वे कांग्रेस पार्टी के समर्थन से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। हालाँकि राज्य में 2 अक्टूबर 1970 को राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया गया था। चरण सिंह ने कई अलग अलग पदों पर रहते हुए उत्तर प्रदेश की सेवा की। उनकी ख्याति एक ऐसे कड़क नेता के तौर पर हो गई थी जो प्रशासन में अक्षमता, भाई भतीजावाद और भ्रष्टाचार को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करते थे। चौधरी चरण सिंह की लेखन में रुचि। चौधरी चरण सिंह की लेखन में रुचि। चौधरी चरण सिंह ने बेहद ही साधारण जीवन व्यतीत किया। खाली वक्त में वो किताबें पढ़ने लिखने में काफी रुचि रखते थे। उन्होंने कई किताबें लिखी हैं जिसमें जमींदारी उन्मूलन, भारत की गरीबी और उसका समाधान, prevention of division of holdings below a certain minimum प्रमुख हैं।